प्रिय विद्यार्थियों, मैं दिग्विजय सिंह, सह आचार्य प्राणीशास्त्र विभाग, एमएलबी राजकीय महाविद्यालय, नोखा। वर्गीकरण के आधार करने के पश्चात अब अपन जो दूसरा टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं वो है संघ प्रोटोजोआ। संघ प्रोटोजोआ के अंदर सबसे पहले अपन परिचय और परिभाषा। प्रोटोजुआ का सबसे पहले अर्थ, ये ग्रीक भाषा का शब्द है जो प्रोटोस और जुओन से बना हुआ। प्रोटोस का मतलब होता है फर्स्ट, आदि, प्रथम, और जुओन का मतलब होता है जंतु, एनिमल। शब्द को जानने के पश्चात एक कोशिकीय पूर्ण शरीर एक सुकेंद्रीय कोशिका के समान सरलतम रचना व निम्न कोटि के प्रथम जंतु होते हुए भी यह सुसंगठित बहुकोशिकीय जंतुओं के समान सभी प्रमुख जैविक सभी प्रमुख जैविक क्रियाएं करते हैं। इसलिए इन्हें हम नॉन सेलुलर जंतु भी कहते हैं। इनकी लगभग पचास हजार जातियां, जो वर्तमान में तीस हजार तो उपस्थित है, विद्यमान है, और बीस हजार के करीब लुप्त हो गई है, ज्ञात है। प्रकृति में प्रोटोजोन जंतुओं की कुल संख्या किसी भी अन्य संघ के सदस्यों से कुल संख्या से कहीं अधिक है। दिखने में इसलिए नहीं आती क्योंकि ये सूक्ष्म होती है, इसलिए। संघ प्रोटोजोआ का संक्षिप्त इतिहास। प्रोटोजोआ का सर्वप्रथम अध्ययन लेवेनहुक ने 1677 में अपने सूक्ष्मदर्शी यंत्र माइक्रोस्कोप की सहायता से किया था। गोल्डफस ने 1817 में इसको, इस संघ को प्रोटोजोआ नाम दिया था। इसके अध्ययन को प्रोटोजोलॉजी कहते हैं, प्रोटोजोआ विज्ञान कहते हैं।
इस संघ के मुख्य लक्षण, क्योंकि हमसे परीक्षा की दृष्टि में भी ये पूछा जाता है कि संघ प्रोटोजोआ के कुछ प्रमुख लक्षण बताइए। सर्वप्रथम जल, गीली मिट्टी, सड़ी गली कार्बनिक वस्तुओं आदि में फ्री लिविंग या जंतुओं या पौधों के शरीर के साथ सहजीवी, सहयोजी या परजीवी एकांकी या संघीय रूप में पाए जाते हैं। शरीर अति सूक्ष्म, प्राय सूक्ष्मदर्शी से ही देखा जा सकता है। तीसरा, शरीर की आकृति विविध प्रकार की, प्रायः जाति के अनुसार स्थायी और कुछ में वातावरणीय दशाओं, आयु या गमन की आवश्यकता अनुसार पर्वत परिवर्तनशील होते हैं। चौथा, शरीर नग्न या महीन पेलिकल द्वारा ढका और कुछ में कठोर खोल में बंद होता है। एक कोश के शरीर में जटिल यौगिक के अणुओं से बनी होती है। विभिन्न कार्यों के लिए विविध प्रकार की विशिष्ट संरचनाएं, जिन्हें अंग न कहकर अंगक ऑर्गेनेलीज कहते हैं, ये अंतःकोशिक इंट्रासेलुलर श्रम विभाजन प्रदर्शित करती हैं। इसलिए प्रोटोजोआ को जीव द्रव्य के स्तर पर गठित जंतु कहते हैं। Protoplasmic level of body organisation animal कहते हैं। गमन के लिए ये पादप सूडोपोडिया, फ्लैजिला या सीलिया पाए जाते हैं। इन एक या दो या कई समान केंद्रक और कुछ में दो प्रकार के केंद्रक पाए जाते हैं, जिसे हम माइक्रो और मैक्रो न्यूक्लियस कहते हैं। पोषण प्राणीसम, पादपसम, मृतपजीवी, परजीवी और कुछ में एक से अधिक पोषण विधि, जिसे हम मिश्रपोषी या मिक्सोट्रॉपिक कहते हैं। प्राणीसम सदस्यों में पाचन खाद्य धनिया फ़ूड वैक्यूल्स भी पाए जाते हैं। गैसीय विनिमय एवं उत्सर्जन शरीर सतह के माध्यम से विसरण द्वारा किया जाता है। दसवां पॉइंट, आवश्यकता पड़ने पर शरीर में जल की मात्रा के नियंत्रण के लिए एक या अधिक संकुचनशील रिक्तिकाएँ कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल्स पाए जाते हैं। ग्यारहवा, वातावरणीय परिवर्तनों अर्थात स्टिमुलस के अनुसार प्रतिक्रियाशीलता अत्यधिक सरल दर्शाते हैं। आखिरी, जनन अलैंगिक व लैंगिक दोनों प्रकार के पाए जाते हैं या प्रतिकूल वातावरणीय दशाओं में सुरक्षा के लिए ये परिकोष्ठन एनसिस्टमेंट भी की भी व्यापक क्षमता इनमें होती है। जैसे परीक्षा की दृष्टि से शुरू में ही मैंने आपको यह बताने का प्रयास किया कि प्रोटोजोआ एक कोशिकीय है या अकोशिकीय है। अगर आपने ध्यान से सुना हो तो मैंने उसको अकोशिकीय कहा था। अकोशिकीय जंतु हमने इसको क्यों कहा और एक कोशिकीय क्यों कहा? सर्वप्रथम एक कोशिकीय जिसे अंग्रेजी में यूनिसेलुलर कहते हैं, शेल्डन और सोन द्वारा 1839 में प्रस्तुत किए गए कोशिका सिद्धांत के अनुसार समस्त पौधों और प्राणियों की रचना में कोशिका इकाई की भांति पाई जाती है। अतः यदि कोशिकाएँ को जंतु शरीर की इकाई के रूप में माना जाता है तो प्रोटोजोआ भी एक कोशिकीय जंतु है तथा इसकी रचना केवल एक कोशिकीय से ही होती है। इस दृष्टिकोण के अनुसार एक मुक्त जीवी प्रोटोजोआ जंतु का शरीर आकार रूप में मॉर्फोलॉजिकली एक बहुकोशिकीय प्राणी के शरीर की केवल एक कोशिका के समतुल्य है। इस विचारधारा के समर्थन में दावा किया गया कि बहुकोशिकीय प्राणियों का उद्विकास एक कोशिकीय असंख्य प्रोटोजोआ प्राणियों के परस्पर सामूहिक होकर एक बहुकोशिकीय समुदाय कॉलोनी बना लेने से हुआ, जैसे प्लेटीहेलमिन्थेस फ्लैजिलेट्स और कॉलोनियल जो थ्योरी के से ज्ञात होता है।
दूसरा पक्ष कहता है कि अकोशिकीय है, कोशिका विहीन, असेलुलर या नॉन सेलुलर। यदि जंतुओं का शरीर कोशिकीय रूप इकाई में विभाजित होता है तो प्रोटोजोआ एक अकोशिकीय या कोशिका विहीन नॉन सेलुलर जंतु है, होता है, क्योंकि इसमें इनके शरीर में कोशिकाओं में विभाजित नहीं होता। इस दृष्टिकोण के अनुसार एक कोशिकीय जंतु, प्रोटोजोआ जंतु के शरीर इधर उधर गति करती है, ढीली कोशिका मात्र नहीं है। यह एक संपूर्ण जंतु है जिसमें जीवन के सभी जैविक प्रतिक्रियाएं जैसे पोषण, उत्सर्जन, श्वासन, प्रजनन आदि सभी होते हैं। एक प्रोटोजोआ कोशिका की संरचना मेटाजोआ के शरीर की एक कोशिका की संरचना की तुलना की जा सकती है, परंतु कायिक रूप फिजियोलॉजिकली से प्रोटोजोआ कोशिका एक मोटो मेटाजोआ प्राणी के संपूर्ण शरीर के बराबर है। इसलिए डोबेल ने प्रोटोजोआ जंतुओं को एक कोशिकीय जंतु की अपेक्षा अकोशिकीय या कोशिका विहीन जंतु का है। इस दृष्टिकोण से स्पष्ट होता है कि यह सिंसिटियल थ्योरी के अनुसार बहुकोशिकीय सिंसिटियल सीलिएट प्राणियों के शरीर से सेलुलराइजेशन के द्वारा मेटाजोआ प्राणियों की उत्पत्ति हुई है। प्रिय विद्यार्थियों, ये जो अभी मैंने आपके सामने एक कोशिकीय और अकोशिकीय दोनों के बारे में विस्तृत रूप से बताया है, अंत में मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि प्रोटोजोआ जैसा वैज्ञानिक डोबेल ने बताया है, प्रोटो प्रोटोजोआ एक कोश के जंतु की अपेक्षा अकोशिकीय या कोशिका विहीन जंतु है। यह मात्र एक कोशिका नहीं है, यह संपूर्ण जीव है। इस एक कोशिका का होते हुए भी यह कोशिका बहुकोशिकीय या मेटाजोआ एनिमल्स के सभी कार्य एक कोशिका करने के लिए सक्षम है। इसलिए हमें इसे यूनिसेलुलर न कहकर एसेलुलर या नॉन सेलुलर कहना चाहिए। विद्यार्थियों, ये तो था आज इसका इंट्रोडक्शन, परिभाषा, संक्षिप्त इतिहास और इसके विशेष लक्षण। उसके साथ-साथ परीक्षा की दृष्टि से प्रोटोजोआ एक कोशिकीय है अथवा अकोशिकीय है, उसका विस्तृत रूप से मैंने आपको समझाने का प्रयास किया है। विद्यार्थियों, इससे संबंधित मैं होम असाइनमेंट दूंगा, उसमें मल्टीपल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे व एक वाक्य में उत्तर देने वाले प्रश्न होंगे। आपसे अपेक्षा करता हूं कि आप इनको करेंगे और कोई दिक्कत आती है, किसी प्रकार की समस्या होती है तो आप मेरे से संपर्क करेंगे। धन्यवाद।